अभी आपने देखा होगा परसों हमने एक निर्णय किया, छोटा निर्णय नहीं है। हमारे यहाँ मध्यम वर्ग के परिवार का व्यक्ति या गरीब भी, जीवन में सबसे बड़ी इच्छा क्या रहती है? आप सौ लोगों को पूछ लीजिए, वो कहेगा कि भाई खुद का घर हो, बस ये इच्छा है। खुद का घर हो ये इच्छा है। क्यों? क्योंकि उसे मालूम है कि फिर आने वाली सारी पीढ़ियां उस छत के नीचे अपना गुजारा कर लेगी। खुद की छत हो, खुद का घर हो, ये हर इंसान की इच्छा होती है। मध्यम वर्ग का परिवार बड़ी मेहनत करके पैसे बचा बचा करके सोचे कि चलो रिटायर्ड होने से पहले या बच्चे बड़े होंगे, शादी से पहले एक मकान बनवा लूं। और वो बढ़िया सा स्कीम, बढ़िया सा ब्रोचर देख करके, फोटो बड़ी शानदार हो, ऐसी टाइल्स है, ऐसा मार्बल है, ऐसी खिड़की है, ऐसा झूमर लटका होगा, ऐसे भांति भांति का बड़ा पढ़ करके वो पैसे दे देता है। और बस पैसे भी गए, मकान भी नहीं आ रहा है, किराए पर मकान में किराया दे रहा है, बैंक से पैसा ले रहा है, ब्याज दे रहा है, मकान मिल नहीं रहा है। पाँच पाँच दस दस साल से ऐसी योजनाएं, कोई साठ परसेंट पूरी हुई है, कोई सत्तर परसेंट पूरी हुई है, कोई अस्सी परसेंट पूरी हुई है, मकान नहीं मिल रहा है। हमारे देश में सिर्फ महत्वपूर्ण शहरों में साढ़े चार लाख मकान ऐसे हैं जो किसी न किसी परिवार के पैसों से बने, हक है उसका, लेकिन दस परसेंट बीस परसेंट काम अटका हुआ है और पांच पांच साल से अटका हुआ है। न उसे मकान मिला है, न पैसे वापस मिल रहे हैं, न उसका ब्याज कम हो रहा है, न उसका किराया कम हो रहा है। आखिरकार परसों सरकार ने एक योजना बनाई, करीब पच्चीस तीस हजार करोड़ रुपया लगा करके ये साढ़े चार लाख लोग जिनके परिवार को आज जिंदगी अनिश्चितता में जीनी पड़ रही है, उनके जो मकान तय है उसमें दस परसेंट बीस परसेंट काम है, वो काम पूरा करवा दिया जाएगा। मकान उस मध्यम वर्ग के परिवार को वो मकान दे दिया जाएगा। कहने का तात्पर्य यह है कि निर्णय वो, नीतियां वो जो समाज के समस्याओं का समाधान करे।
उनको संकटों से मुक्ति दिलाएं। और एक बार अगर जीवन में उसको निश्चिंतता मिल जाती है तो उसको लगता है मैं भी कुछ करूंगा। कोई कल्पना कर सकता है कि कोई ये हिम्मत करे निर्णय करने के 2022 जब आजादी के 75 साल होंगे, हिंदुस्तान में कोई परिवार ऐसा नहीं होगा जिसका खुद का अपना घर न हो। बहुत बड़ा फैसला लिया है। अरबों खरबों रुपए लग रहे हैं, करोड़ों करोड़ों घर बन रहे हैं। और गरीब को जब छत मिल जाती है ना, फिर उसकी जिंदगी की सोच भी बदल जाती है। फिर उसको लगता है कि अब घर मिला है तो चलो दो चेयर ले आए, पैसे थोड़े बचा लेंगे, खटिया जरा अच्छी ले आए। फिर लगता है नहीं ये खिड़की पर कोई थोड़ा पर्दा वर्दा लगा दें। फिर लगता है कि नहीं नहीं घर में शीशा नहीं है, यानी फिर बचत करना, पैसे, जिंदगी जिंदगी का बदलाव शुरू हो जाता है। और फिर उसको भी मन करता है कि बगल वाला है सब, फिर धीरे धीरे सोचेगा अब साइकिल नहीं स्कूटर ले आएंगे। इच्छाएं जगती है तभी तो प्रगति होती है जी। और फिर सोचेगा अब बहुत हो गया, चलिए अब इस मकान को बेचते हैं और एक ज्यादा दो कमरे वाला है तीन कमरे वाला कर लेंगे। मनुष्य का प्रगति ऐसे ही होती है, कहीं ना कहीं बीज बोना पड़ता है, उसकी जिंदगी को बदल देता है। और आज ये सरकार एक तरफ विकास की नई ऊंचाइयों को पार कर रही है, दूसरी तरफ ऐसे भी बीज बो रहे हैं कि आपकी घर में जो आज बच्चे हैं वो बड़े होंगे, उसके पहले फल खाना शुरू कर देंगे।